युवाओं के प्रेरक व्यक्तित्व स्वामी विवेकानंद, संजय पंकज। भारत के वैभव विश्व का आनंद स्वामी विवेकानंद महान राष्ट्रवादी योद्धा संन्यासी थे। केवल भारत ही नहीं, संपूर्ण संसार के युवाओं के लिए आदर्श प्रतिमान है स्वामी विवेकानंद। समृद्ध भारत की सांस्कृतिक परंपरा और आध्यात्मिक चेतना स्वामी जी के माध्यम से शिकागो के विश्वधर्म संसद में विराट रूप में प्रस्तुत हुई थी। ये बातें आमगोला स्थित शुभानंदी परिसर में अखिल भारतीय साहित्य परिषद के तत्वावधान में आयोजित संवाद विवेकानंद आयोजन में कवि साहित्यकार बेला के संपादक और परिषद के राष्ट्रीय मंत्री डॉक्टर संजय पंकज ने कही। विवेकानंद जयंती पर आयोजित इस आयोजन में डॉक्टर पंकज ने आगे कहा कि भारत की पहचान विवेकानंद अपनी प्रगतिशीलता और धर्म की वैज्ञानिक व्याख्या के लिए भी जाने जाते हैं। विलक्षण प्रतिभा के स्वामी जी मनसा वाचा कर्मणा जीवन भर कठोर परिश्रम करते रहे। उनके लिए भारत केवल एक राष्ट्र ही नहीं, बल्कि आत्मदर्शन भी था। मनुष्य को सर्वोपरि मानते हुए उन्होंने हृदय के विस्तार और सर्वकल्याण में ही अध्यात्म दर्शन को निरूपित किया। उनका वेदांत दर्शन कर्म, ज्ञान और सत्य का समग्र संयोजन है। उनकी आध्यात्मिक साधना विश्व बंधुत्व में प्रतिफलित होती है। अथक परिश्रम करते हुए उन्होंने निडरता के साथ मृत्यु का वर्ण किया। शौर्य, पराक्रम, निर्भीकता, ओज, तेज और आलोक के पूंजीभूत स्वरूप विवेकानंद भारत के विराट दिग्दर्शन आज भी हैं। आस्था, सेवा और संकल्प उनका दृढ़ लक्ष्य रहा। कवि, संगीतज्ञ और साधक स्वामी जी जीवन सौंदर्य और जीवन यथार्थ को ईश्वरीय परिप्रेक्ष्य में सार्थक मानते थे। युवा कवि प्रवीण कुमार मिश्र ने विवेकानंद की शैक्षणिक दृष्टि पर कहा कि वे व्यावहारिक और मानवीय मूल्यों को ही सर्वोपरि मानते थे। कवि श्यामल श्रीवास्तव ने कहा कि स्वामी जी चाहते तो लंबी आयु जी सकते थे, मगर उन्होंने कम समय तक शरीर धारण करके ही सामान्य मनुष्य के कई जन्मों का काम अकेले कर दिया। विचार प्रकट करने वालों में राम इकबाल सिंह राकेश, संस्कृति समिति के सचिव ब्रजभूषण शर्मा, बिहार गुरु और मिशन भारती के अध्यक्ष अविनाश तिरंगा, समाजसेवी तथा संस्कृति धर्मी मुकेश त्रिपाठी, युवा इंजीनियर अनुराग आनंद, नव संचेतन के सचिव रंगकर्मी प्रमोद कुमार आजाद, प्रणय कुमार, अर्पणा विश्वम, पूजा कुमारी, प्रज्ञा ऋचा आदि रहे। विचार सत्र के बाद उपस्थित कई कवियों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत की और विवेकानंद का स्मरण किया।
मित्रों, Digital News 20 को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी।